हे नमस्कार प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप सभी। उम्मीद करती हूँ कि बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। दोस्तों चलो हम स्टार्ट करते हैं जल्दी से इस वीडियो को और इसमें देखते हैं हम 20 महत्वपूर्ण क्वेश्चन को। दोस्तों चलो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, राजा भोज का सपना निबंध किसकी रचना है? आपको बताना है कि राजा भोज का सपना निबंध किसका है, ठीक है। तो दोस्तों भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का है, महावीर प्रसाद द्विवेदी जी का है, शिव प्रसाद सितारे हिंद का है या फिर है प्रताप नारायण मिश्र का। तो आप बताइए इसका सही उत्तर क्या है। तो इसका जो सही उत्तर है वो है दोस्तों शिव प्रसाद सितारे हिंद, ठीक है। आप याद रखिएगा इसको, राजा भोज का सपना जो निबंध है वो शिव प्रसाद सितारे हिंद जी का है। इन निबंधों में चंद्रधर शर्मा गुलेरी का निबंध कौन सा है? आपको बताना है कि ये जो निबंध है इनमें से चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी का निबंध कौन सा है। कछुआ धर्म, ठलुआ क्लब, पंचपात्र, बुढ़ापा। तो बताइए दोस्तों कौन सा निबंध है जो कि चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी का है। तो दोस्तों इनका निबंध है कछुआ धर्म। खड़ी बोली निबंधों के भीतर से अवधी, बेसवाड़ी या ब्रज भाषा के माधुर्य की झलक किस युग के निबंधों में मिलती है? आपको बताना है कि खड़ी बोली निबंधों के भीतर से अवधी, बेसवाड़ी या फिर ब्रज भाषा के माधुर्य की झलक है वो कौन से युग के निबंधों से निकलती है दोस्तों? द्विवेदी युग के निबंधों से, भारतेंदु युग के निबंधों से, या फिर शुक्ल जी के युग के निबंध से, या फिर शुक्लोत्तर युग के निबंध से। तो बताइए इसका जो सही उत्तर है वो क्या है। तो दोस्तों इसमें सही उत्तर है हमारा भारतेंदु युग, आप याद रखिएगा इसको। रामचंद्र शुक्ल के उत्साह, करुणा, घृणा और लज्जा शीर्षक निबंध किस श्रेणी में आते हैं? आपको बताना है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के जो निबंध है उत्साह, करुणा, घृणा, लज्जा, ये किस श्रेणी के अंतर्गत आते हैं? मनोविकार संबंधी है, विचारात्मक है, साहित्य समीक्षा संबंधी है या फिर साहित्य सिद्धांत संबंधी है। बताइए दोस्तों क्या है इसका उत्तर। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इनके ये निबंध है ये मनोविकार संबंधी है। जैसा कि आपको इनका नाम पढ़ने से ही पता चल रहा है, यहाँ पे उत्साह, करुणा, घृणा, लज्जा ये सब मनोविकार होते हैं। तो ये मनोविकारों संबंधी यहाँ पे निबंध है दोस्तों रामचंद्र शुक्ल जी के, और बहुत शानदार है ये, चिंतामणि शीर्षक में है इनके। अशोक के फूल निबंध संग्रह किसका है? आपको बताना है अशोक का फूल निबंध संग्रह है ये किसका है? हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का है, महावीर प्रसाद द्विवेदी जी का है, विद्यानिवास मिश्र का है या फिर राम वृक्ष बेनीपुरी का है। बताइए दोस्तों क्या है इसका सही उत्तर। तो आपको याद होगा कि अशोक के फूल निबंध संग्रह है ये है हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का। व्यक्ति व्यंजक निबंधकार के रूप में किसे प्रसिद्धि मिली? आपको बताना है कि व्यक्ति व्यंजक निबंधकार के रूप में कौन सा निबंधकार है जिसको प्रसिद्धि मिली। अज्ञेय जी को, बेढब बनारसी को, सरदार पूर्ण सिंह को या फिर विद्यानिवास मिश्र को। बताइए दोस्तों इसका सही उत्तर क्या है। तो इसका जो सही उत्तर है वो है विद्यानिवास मिश्र।
आत्मनेपद निबंध संग्रह किसका है? आपको बताना है कि आत्मनेपद जो निबंध संग्रह है वो किसका है। पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी का है, प्रभाकर माचवे का है, मुक्तिबोध का है या फिर अज्ञेय का है। तो बताइए दोस्तों इसका सही उत्तर क्या है। तो यहाँ पे जो हमारा सही उत्तर है वो है अज्ञेय। इन निबंध संग्रहों में बालकृष्ण भट्ट का संग्रह कौन सा है? आपको बताना है कि ये जो चार निबंध संग्रह दिए हुए हैं इनमें से बालकृष्ण भट्ट का निबंध संग्रह कौन सा है। ठीक है दोस्तों, समझ में आ गया होगा आपके क्वेश्चन क्या है। तो चलो हम ऑप्शन देखते हैं इसके। निबंध नवनीत है, लिखी कागद कोरे ये है, साहित्य सरोज है या फिर खुशामद है। तो बताइए दोस्तों बालकृष्ण भट्ट का निबंध संग्रह कौन सा है इनमें से। तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर है वो है साहित्य सरोज। साहित्य सरोज जो निबंध संग्रह है वो बालकृष्ण भट्ट जी का है। बैर क्रोध का आचार्य मुरब्बा है, यह कथन किस निबंधकार के निबंध से उद्धृत है? ठीक है दोस्तों, आपको बताना है कि ये जो पंक्ति है बैर क्रोध का आचार्य मुरब्बा है, ये कौन से निबंधकार के निबंध की पंक्ति है। ठीक है, प्रताप नारायण मिश्र की है, बाल मुकुंद गुप्त की है, बाबू गुलाब राय की है या फिर रामचंद्र शुक्ल की है। तो बताइए दोस्तों इसका जो सही उत्तर है वो क्या है। तो दोस्तों ये जो पंक्ति है ये रामचंद्र शुक्ल जी के निबंध से ली गई है, आप याद रखिएगा इन पंक्तियों को। इनमें से कौन सा निबंध रामधारी सिंह दिनकर का नहीं है? अब आपको बताना है कि ये चार निबंध है, इनमें से एक निबंध ऐसा है जो रामधारी सिंह दिनकर जी का नहीं है और दोस्तों आपको बाकी के तीन है वो रामधारी सिंह दिनकर जी के हैं, आपको वो याद कर लेने हैं अच्छे से। ठीक है दोस्तों, तो मिट्टी की ओर है, रेती के फूल है, हमारी सांस्कृतिक एकता है या फिर विचार प्रवाह है। तो दोस्तों देखिए, मिट्टी की ओर, रेती के फूल और हमारी सांस्कृतिक एकता ये रामधारी सिंह दिनकर जी के निबंध है, लेकिन विचार प्रवाह है ये इनका निबंध नहीं है। तो आप मुझे कमेंट करके यही बताओगे कि ये विचार प्रवाह है ये किसका निबंध है। ठीक है, क्योंकि ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है कि ये किसका निबंध है, क्योंकि मैंने कई बार इसको एग्जाम में आते हुए देखा, इसलिए मैं आपसे इसका पूछ रही हूँ यहाँ पे। प्रिया नीलकंठी और रस आखेटक निबंध संग्रहों में किस रचनाकार के निबंध संकलित है? दोस्तों आपको बताना है कि प्रिया नीलकंठी एवं रस आखेटक जो निबंध संग्रह है इसमें कौन से रचनाकार के निबंध संकलित है? ठाकुर प्रसाद सिंह के, कुबेरनाथ राय के, शिव प्रसाद सिंह के या फिर धर्म धर्मवीर भारती के। तो बताइए दोस्तों इसका सही उत्तर क्या है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि प्रिया नीलकंठी और रस आखेटक है, इसमें कुबेरनाथ राय है, इनके निबंध संग्रह है, इनके निबंध यहाँ पर संकलित है। दोस्तों किस निबंध संग्रह में समीक्षात्मक निबंध संकलित है? आपको बताना है कि ऐसा कौन सा निबंध संग्रह है जिसमें समीक्षात्मक निबंध संकलित है। ठीक है, आस्था के चरण, प्रताप पीयूष, चलन या मारे सी मोहे कुठाऊं। तो बताइए दोस्तों कौन सा उत्तर सही है यहाँ पे। तो यहाँ पे जो हमारा उत्तर सही है वो है आस्था के चरण। ठीक है दोस्तों, ये समीक्षात्मक निबंध है।
गेहूं और गुलाब निबंध किस लेखक का है? आपको बताना है कि गेहूं और गुलाब निबंध है ये कौन से लेखक का है? रामवृक्ष बेनीपुरी का है, जैनेन्द्र कुमार का है, रामधारी सिंह दिनकर का है या फिर है उपेंद्रनाथ अश्क जी का। तो बताइए दोस्तों इसका जो सही उत्तर है वो क्या है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि गेहूं और गुलाब निबंध निबंध है ये है रामवृक्ष बेनीपुरी जी के। ठीक है दोस्तों, इनमें से कौन सी रचना निबंध की श्रेणी में आती है? आपको बताना है कि ये जो चार रचना है इनमें से कौन सी रचना है जो कि निबंध की श्रेणी में आती है। ठीक है दोस्तों, चलो देख लेते हैं एक बार। तीसरा आदमी, न आने वाला कल, मजदूरी और प्रेम, पृथ्वीराज की आंखें। तो बताइए दोस्तों कौन सी रचना है जो कि निबंध के अंतर्गत आती है इसमें से? तो दोस्तों मजदूरी और प्रेम है ये निबंध के अंतर्गत आती है। और देखिए दोस्तों ये काफ़ी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, आप इनको रोज़ देखा करो क्योंकि ये आपकी बहुत मदद करेंगे। मतलब कि साहित्य जो हमारा हिंदी साहित्य है उसकी समझ विकसित होगी आपको इनको देखने से। इसमें क्या है, किसी एक टॉपिक के क्वेश्चन नहीं है, जितने भी टॉपिक है उन सभी के क्वेश्चन यहाँ पे है। ठीक है दोस्तों, दूसरी परंपरा की खोज पुस्तक के लेखक कौन है? आपको बताना है कि दूसरी परंपरा की खोज पुस्तक है इसके लेखक कौन है? निराला जी है, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी है, रामविलास शर्मा है या फिर है नामवर सिंह। तो दोस्तों इसके जो लेखक है वो है नामवर सिंह। ठीक है, आप याद रखिएगा दूसरी परंपरा की खोज के लेखक है नामवर सिंह। रामविलास शर्मा की आलोचनात्मक कृति निराला की साहित्य साधना कितने भागों में प्रकाशित हुई? दोस्तों बताइए इसका उत्तर क्या है? तो रामविलास शर्मा जी की जो आलोचनात्मक कृति है निराला की साहित्य साधना ये कितने भागों में प्रकाशित हुई? तो दोस्तों ये तीन भागों में प्रकाशित हुई। बद्रीनारायण चौधरी प्रेमघन ने किस पुस्तक के अनुवाद की आलोचना की है? दोस्तों आपको यहाँ पे बताना है कि बद्रीनारायण चौधरी प्रेमघन है, इन्होंने कौन सी पुस्तक के अनुवाद की आलोचना की है। ठीक है, यहाँ पे ये बताना है। संयोगिता स्वयंवर की, नील देवी की, परीक्षा गुरु की या फिर एकांतवासी योगी की। तो दोस्तों इन्होंने संयोगिता स्वयंवर है इसके अनुवाद की आलोचना की है। ठीक है, चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने आलोचना पर आधारित कौन सा पत्र जयपुर से निकाला? दोस्तों आपको बताना है कि चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी है, इन्होंने आलोचना पर आधारित ऐसा कौन सा पत्र है जो कि जयपुर से निकाला था। ठीक है, समालोचक है, आलोचना है, समकालीन साहित्य है या फिर है आनंद कादम्बनी। तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर है वो है समालोचक। इन्होंने समालोचक पत्र है जो जयपुर से निकाला था और ये आलोचना पर आधारित है। और किसने निकाला दोस्तों? चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी ने। कविता क्या है शीर्षक निबंध किसका है? देखिए दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि कविता क्या है इस पर निबंध लिखा गया है, तो ये निबंध किसका है आपको यहाँ पे ये बताना है। ओके, तो देख लेते हैं किसका है। महादेवी वर्मा का है, निराला जी का है, अज्ञेय जी का है या फिर है रामचंद्र शुक्ल जी का। तो दोस्तों ये निबंध है रामचंद्र शुक्ल जी का। कविता क्या है आप इसको याद रखिएगा।
और दोस्तों ये है हमारा लास्ट क्वेश्चन इस पार्ट का, इसको देख लेते हैं। इन आलोचकों में से किसने कबीर पर आलोचनात्मक पुस्तक लिखी है? तो आप जानते हो कि कबीर के ऊपर किसने पुस्तक लिखी है, आप सभी जानते हो इसका उत्तर। तो इसका उत्तर मैं बताऊं या आप बताओगे मुझे? बताओ दोस्तों, क्या करूं? चलो मैं ही बता देती हूँ। तो इसका हमारा उत्तर है हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। इन्होंने कबीर के कबीर के ऊपर आलोचनात्मक पुस्तक लिखी है दोस्तों। चलो दोस्तों, तो हम मिलेंगे अब नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए बाय बाय।